पहले खबर फिर असर, तह से तहकीकात तक, जन जन से जुड़ा मुद्दा, चाहे कुछ भी, हम पहुंचेंगे हर खबर की जड़ तक, पहुंचाएंगे हर खास खबर आपके मोबाइल तक। देखिए मेरे साथ firstbyte.tv। कुख्यात बदन सिंह बद्दो की तरह पूर्व मंत्री याकूब कुरैशी व परिवार तक पुलिस नहीं पहुंच पा रही है। यह कहना अतिशयोक्ति न होगी कि इन दोनों ही वांछितों को जमीन खा गई अथवा आसमान नहीं कहा जा सकता। पैसे व सत्ता के रसूख के चलते सिपाही को भरे बाजार थप्पड़ मारने वाले याकूब कुरैशी का पुलिस पता नहीं लगा पाई है। ऐसे में सवाल उठने तेज हो गए हैं कि याकूब कुरैशी व परिवार पकड़ा नहीं जा रहा है या पुलिस उसे पकड़ नहीं रही है। इन सब कयासों के बीच आज मेरठ के सीओ कोतवाली अरविंद चौरसिया ने अपनी टीम के साथ याकूब के छोटे बेटे फिरोज की ससुराल में दबिश दी। एक घंटे तक पुलिस वहां रही, लेकिन जैसा अनुमान लगा जा रहा था वहां वांछितों में से कोई नहीं मिला। अलबत्ता यह खबर मीडिया में जरूर आ गई कि आज पुलिस ने ससुराल में दबिश दी है। याकूब कुरैशी के परिवार की हापुड़ रोड स्थित अलीपुर में अल फईम मीटेक्स प्राइवेट लिमिटेड के नाम से फैक्ट्री है। मार्च 2019 से मानकों पर खरा न उतरने के कारण यह बंद है। बावजूद इसके यह मीट की प्रोसेसिंग व पैकेजिंग होती पाई गई। 31 मार्च को यहां पुलिस ने दबिश देकर यह सब पकड़ा था। इस मामले में पुलिस की पकड़ में छोटी मछलियां तो हाथ आ गईं, लेकिन याकूब कुरैशी, बेटा इमरान व फिरोज कोई हाथ नहीं आ सका। पूर्व मंत्री hajiyakub कुरैशी, उनकी पत्नी संजीदा, बेटे इमरान व फिरोज समेत 10 लोगों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की गई थी। गिरफ्तारी न होने पर कुर्की की औपचारिकता पूरी की जा रही है। समय मिलने के कारण याकूब व परिवार अदालत पहुंचा, लेकिन वहां भी उन्हें राहत नहीं मिली। बावजूद इसके पुलिस अभी तक उनका कोई सुराग नहीं लगा पाई है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए firstbyte.tv। नमस्कार।